गुर्मीत राम रहीम दे फ्रीदकोट अदालच पेशोंदे हुकम ते हाइकोट ने रोकला दिती ए पँजाब हर्याना हाइकोट दे वल्लो गुर्मीत राम रहीम दा प्रोडक्शन वरेंड राद कर दिता गिया 29 उक्तूबर नो स्वेरे साडे 9 वजे गुर्मीत रामरहीम नो अदालच पेश करना सी पर हाई कोट ने इसते रूखला दिती है इल्लीगल ओडर है और हमने ओडर की क्वैशिंग और स्टे ओफ ओडर को प्रे किया था क्वैशिंग है दूसरी पिटेशन डाली थी अंटिसेपेटरी बेल की जिस एफ़ायर नंबर 63 में जो साक्रिलिज केस की है उस एफ़ायर नंबर 63 में क्योंकि वो अरेस्ट करना चाते हैं इसमें सबसे बड़ी बात यह थी कि जो एप्लिकेशन SIT ने डाली उस एप्लिकेशन में क्लियर लिखा है कि इस एक्यूस को हमें रोतक जेल से फरीद कोड लेके आना है क्योंकि हमें अरेस्ट करना है तो यह अरेस्ट करने का जो प्रोविजन है यह 267 में आप अरेस्ट के लिए नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं यह हमारा लीगालिटी पर फॉस्ट कुशन था सेकेंड वाज कि आंटेसेपेटरी बेल है यह फायर छे साल पुरानी है और संत राम रहीम को इन्हों ने जो नॉमिनेट किया था इस फायर में इट वाज उन 6 जुलाई 2020 तो हमारा यह था कि for one year and six months the SIT did nothing और अभी इन्हों ने अप्लिकेशन लगा के इतनी अर्जेंसी कुछ नहीं है अरेस्ट की 6 साल पुराने यानि की 2015 चे बरगाडी चोई ब्यादभी मामले दी जांचकारी SIT ने प्रोडक्शन वरंट हासल कीता सी जिसनो गुर्मीत राम रहीम ने हाई कोच चनौती दिती प्रोडक्शन वरंट दे खिलाफ गुर्मीत राम रहीम सिंग अपने वकीलना दे जरिये पंजाब एंड हर्याना हाई कोड दे विच पैटीशन दायर किती गई सी गी पूरा मामला एक जून 2015 है जदो पैंड बुट जवाहर सिंग वाला दे वेच गुरुगरंट साब जी दी पवित्तर बीड चोरी होई सी दो जून नूँ चोरी दा मामला दर्ज कीता गया जदो की 25 स्तंबर नूँ बरगाडी दे वेच पोस्टर लगे ते इस मामले दे वेच वी F.I.R. दर्ज होई 12 अक्तूबर 2015 नूँ बरगाडी दे वेच सरूप दे आंग खिलरे होई मिले सान ए मामला 6 साल पुराण है पर जे तक इस मसले च इनसाफ नहीं मिलया हला कि S.I.T. ज कई बणिया अते जांच दा दम वी पर्याग्या